नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रोहित। विश्व कप की यादों को भुलाकर भारत ने एक नई शुरुआत नए कप्तान के साथ की है। RohithSharma की कप्तानी में न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचों की टी-ट्वेंटी श्रृंखला के पहले मैच में भारत ने शानदार तरीके से जीत दर्ज करते हुए एक शून्य की बढ़त बना ली है। जयपुर के सवाई मानसिंह स्टेडियम में खेले गए इस मैच में RohithSharma ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का फैसला लिया, जिसके जवाब में न्यूजीलैंड ने एक सौ चौंसठ रनों का ठीक-ठाक स्कोर बनाया और उसके बाद भारत ने शानदार तरीके से जीत दर्ज कर ली रन को चेस करते हुए। ऐसे में भारत की तरफ से शानदार प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी कौन से रहे और इस मैच के हीरो कौन खिलाड़ी बनकर उभरे, आए उन पर नजर डालते हैं। सबसे पहले अगर बात करेंगे तो यहाँ पर नाम आएगा भारत के कप्तान RohithSharma का। जिस तरीके से ओपनिंग करते हुए उन्होंने बेहद ही शानदार बल्लेबाजी की और अड़तालीस रन बनाए और अपनी टीम को केएल राहुल के साथ अर्धशतकीय शुरुआत दिलाई और जीत की नींव रखी, उसमें RohithSharma का बहुत बड़ा योगदान रहा। अड़तालीस रन बनाकर RohithSharma गए, पांच चौके और दो छक्का उन्होंने लगाया। दूसरे बड़े हीरो की बात करेंगे तो यहां पर नाम आएगा सूर्य कुमार यादव का। बेहद ही ताबड़तोड़ अंदाज में उन्होंने बल्लेबाजी की और केएल राहुल के आउट होने के बाद उन्होंने कोई भी दबाव टीम India पर नहीं पड़ने दिया। रन बनाते गए और शानदार औसत के साथ उन्होंने रन बनाया। ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी की और छक्के चौकों की बौछार लगातार केएल राहुल करते रहे और टीम India को जीत दिला दी। तीसरे कारण पर यहां पर बात करेंगे तो यहां पर दो नाम एक साथ लिए जाएंगे, एक केएल राहुल और दूसरे Rishabh Pant. केएल राहुल ने RohithSharma के साथ एक ठीक-ठाक शुरुआत दी, हालांकि उनका स्कोर बहुत बड़ा नहीं रहा, मात्र पंद्रह रन बनाकर आउट हो गए, लेकिन अर्धशतक की शुरुआत दी जिसकी वजह से भारत की जीत की नींव वहीं से पड़ गई। और Rishabh Pant ने बाद में सूर्यकुमार यादव के साथ मिलकर भारत को जीत की दहलीज तक पहुंचाया और शानदार तरीके से भारत ने इस मैच में जीत दर्ज की, इसीलिए दोनों खिलाड़ी जीत के हीरो में चुने गए हैं। वहीं चौथे बड़े कारण और सबसे बड़े हीरो की बात करेंगे तो यहां पर नाम आएगा भारत के दिग्गज वरिष्ठ स्पिनर रविचंद्रन Ashwin का। जिस तरीके से वर्ल्ड कप के पहले दो मैचों में उनको नज़रअंदाज किया गया पाकिस्तान और न्यूजीलैंड के खिलाफ, और उससे पहले इंग्लैंड सीरीज में लगातार सवाल उठ रहा था क्या आप उन्हें केवल टूर कराने के लिए टीम में शामिल कर रहे हैं। ऐसे में जब विश्व कप के आखिरी तीन मैच में उनको शामिल किया गया तो वहां पर उन्होंने बेहतरीन प्रदर्शन दिखाया और अब RohithSharma की कप्तानी में जब उनको फिर से जयपुर के मैदान पर टी ट्वेंटी, टी ट्वेंटी के इस मैच में मौका मिला तो उन्होंने बेहद ही शानदार तरीके से गेंदबाजी की और एक ही ओवर में उन्होंने कह सकते हैं कि न्यूजीलैंड की रीढ़ तोड़ दी और दो बड़े विकेट उन्होंने हासिल करते हुए चार ओवर में तेईस रन खर्च किए और टीम India की जीत की नींव उन्होंने भी रखी, क्योंकि एक वक्त न्यूजीलैंड बड़े स्कोर की तरफ लग रहा था लेकिन Ashwin की गेंदबाजी के आगे न्यूजीलैंड पस्त पड़ गया। और पांचवें और अंतिम कारण पर बात करेंगे तो यहाँ पर नाम आएगा तेज गेंदबाज भुवनेश्वर कुमार का। जिस तरीके से पहले ओवर में ही न्यूजीलैंड के ओपनर बल्लेबाज को शानदार इनस्विंग गेंद पर बोल्ड आउट कर एक बेहद ही शानदार शुरुआत भारत को दिलाई और उसके बाद अंतिम ओवर्स में भी रन बचाए और अच्छी गेंदबाजी की, तो भुवनेश्वर कुमार भी इस मैच में बहुत बड़े हीरो बनकर उभरे हैं। चार ओवर में 24 रन खर्च किया और उनके नाम भी दो सफलताएं रहीं। भारत की जीत के ये बड़े कारण रहे और ये खिलाड़ी बड़े हीरोज बनकर उभरे। RohithSharma की कप्तानी में भारत अब सीरीज में एक शून्य से आगे हो चुका है। सीरीज का दूसरा मैच 19 नवंबर को खेला जाएगा। फिलहाल आपको भारत की जीत के बड़े कारण क्या लगते हैं, अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।